अस्सलामुअलैकुम, आज हम बनाने जा रहे हैं Aloo ke kabab। ये हमारे इंग्रेडिएंट्स हैं, ये देख लीजिए। अब हमें सबसे पहले क्या करना है, डबल रोटी के जो पीसेस होते हैं, जो हमारे एंड के जो हम वेस्ट कर देते हैं, हम उसको क्या करेंगे, उसको हम ब्लेंडर में डाल के इस तरीके से इसको चॉप कर लेंगे, ब्लेंड कर देंगे और इससे हम क्या करेंगे, ब्रेड क्रम्स बनाएंगे। ये हमारे ब्रेड क्रम्स बन रहे हैं, ये देखें। अब ये क्या है, ये है लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, चाट मसाला, कुटी हुई मिर्च और मैंने एक जगह साबुत धनिए को और जो ना ज़ीरे को जो ना साथ में ग्राइंड कर लिया और नमक है। ये हमने क्या लिया, हरा धनिया, पुदीना, प्याज, हरी मिर्च और ये हमने थोड़े से ब्रेड क्रम्स बनाए हैं। और ये अब हम क्या करेंगे, आलू हैं, इन आलू को जो है अच्छी तरीके से हम मैश कर लेंगे। ये देखें, ये मैंने मैश कर लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, पुदीना, हरी मिर्च, प्याज, हरा धनिया, ये सब डाल देंगे। और ये जो नींबू है, इसका एक के दो पीसेस होते हैं, तो हम एक छोटा वाला जो पीस होता है, हाफ पीस जो होता है, हम इसको इसके अंदर डाल के अच्छी तरीके से हम मिक्स कर देंगे। ये देखें, अब हम इसके अंदर मसाले डालना शुरू करेंगे। ये देखें, धनिया पाउडर है, लाल मिर्च है, गरम मसाला है, कुटी हुई मिर्चें हैं, नमक है, चाट मसाला है, एक एक चम्मच है सब। अभी हम ये सब अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। ये देखें, अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए कि इसके अंदर कोई भी मोटे मोटे सा आलू का मतलब पीस ना हो। वो फिर बाद में क्या होता है, जब हम कबाब बनाते हैं तो उसके अंदर जो है ना, जब हम फ्राई करते हैं तो आराम से फ़ौरन ही टूट जाता है। तो सबसे अच्छी चीज़ यही है कि आप एक साथ में पहले से इसको मिक्स कर लीजिए। कोशिश करें कि इसके अंदर कोई मोटा सा पीस ना हो। अब हम क्या करेंगे, ये देखें अच्छी तरीके से हमने मिक्स कर लिया है। ये देखें, अच्छी तरीके से गूंदे इसे, हाथ से दबाते रहें, प्रेस करते रहें। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर ब्रेड क्रम्स मिक्स करेंगे। अच्छा, ये जो ब्रेड क्रम्स हैं, हम इसको जो ना नॉर्मल भी यूज़ कर सकते हैं। इसको हम जैसे अभी ये मैंने किया है, अब नॉर्मल पैन के अंदर इसको रोस्ट करके किसी जार में या किसी में रख लें तो सेम वही है जो कि हम बाज़ार से यूज़ करते हैं। कोई मसले की बात नहीं, आप इसको सेव भी कर सकते हैं इसी तरीके से करके। लेकिन मैं अभी कबाब के अंदर कर रही हूँ तो कबाब के अंदर मैं ऐसे ही यूज़ करूँगी। कबाब के अंदर देखें, इसको अच्छी तरीके से करके ये देखें, अच्छी तरीके से इसको गूंद लें। ज़ाहिर सी बात है जितना गूंदा हुआ होता है उतना अच्छा बनता है और मतलब कबाब भी अच्छे टाइट रहते हैं। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे एक एक करके बनाना शुरू करेंगे। ये देखें हम क्या करेंगे, आपको जो भी साइज़ चाहिए, आप थोड़ा छोटा चाह रहे हैं या बड़ा, उस तरह से इसके कबाब बनाएं। अच्छा सा मतलब गोल इसको टाइट अपने हाथ से दबाएं, क्योंकि पानी इसके अंदर बिल्कुल नहीं है और पानी रखना भी नहीं है। अगर पानी होगा ना तो टूटने का ख़तरा ज़्यादा होता है। तो जो है ना आप कोशिश किया करें, चाहे वो आप चिकन के बना रहे हैं, चाहे वो किसी भी चीज़ के बना रहे हो कबाब, दाल के बन रहे हैं, तो जो है उसके अंदर पानी बिल्कुल मत रखा करें। अगर पानी रहेगा कबाबों के अंदर तो कबाब हर हाल में टूट जाते हैं। ये देखें कितनी प्यारी सी शेप बनी है। इस तरह से हमें सारे तैयार कर लेना है। ये देखें एक एक करके मैं सारे तैयार कर लूँगी। ये देखें मैंने सारे तैयार कर लिए और इसको मैंने थोड़ी देर के लिए ना सेट करने के लिए मैंने फ्रिज में रख दिया था। तो आप लोग भी यही करिएगा, बनाने से थोड़ी देर पहले कम से कम पाँच मिनट के करीब इसको फ्रिज में रख लिएगा, ये ना सेट हो जाते हैं। अब हम मैं ये क्या कर रही हूँ, ये मैंने आटा लिया है, मैदा नहीं है, आटा है। ज़रूरी नहीं है कि आप मैदा ही यूज़ करें, हर चीज़ में आटा भी यूज़ कर सकते हैं। एक ही चीज़ होती है, बस इसको हमें थोड़ा सा क्रिस्पी करना होता है कि ये टूटे नहीं। तो ये देखिए मैं एक ऐसे आपको करके दिखा रही हूँ, कुछ भी नहीं है, बस ऐसे ऊपर नीचे फोल्ड करके मैं आटा लगा रही हूँ आगे पीछे। और ये देखें मैंने ये तेल को जो है गरम कर लिया और इसके अंदर मैंने बाकी पहले कर लिए थे, ये मैं आपको लास्ट के दिखा रही हूँ। ये देखें इस तरह से मैं सारे कर दूँगी और मैं इसको हिलाऊंगी नहीं, ना चम्मच लगाऊंगी, ना ही कुछ और। ये देखें अब मैंने इसको फोल्ड कर दिया। एक साइड से पहले कोशिश किया करें, एक साइड से तो अच्छी तरीके से सेकें और फिर उसके बाद दूसरा हिस्सा ट्राई किया करें। उससे क्या होता है, एक जगह से सही से सिकते नहीं हैं, दूसरी जगह से वो हो जाते हैं, फट जाते हैं फिर। तो चलिए ये देखिए मेरे कबाब तैयार हैं। आप लोग प्लीज़ ट्राई कीजिए, मुझे बताइए आप लोगों को कैसे लगे। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।